इस Rocket Loan एप्लीकेशन कैसा है, रियल है या FAKE है, इस एप्लीकेशन से हम लोग लोन ले सकते हैं या नहीं ले सकते, आप लोगों को इस एप्लीकेशन पे रिपेमेंट करना है या नहीं करना है, कौन सी केसेस पे करना है, कौन सी केसेस पे नहीं करना है, तो वो सारी चीज़ें बताएंगे। ये नई एप्लीकेशन है, आप लोग देख सकते हो फाइव के ही डाउनलोड हुआ है और फाइव स्टार इसका रिव्यूज़ है। अगर आप लोग इसका रिव्यूज़ देखोगे ना तो आप लोगों को देखो कितना फाइव स्टार रिव्यूज़ है, मतलब एक भी बुरा रिव्यूज़ इसका है ही नहीं, क्योंकि ये नई एप्लीकेशन है। फ़िलहाल के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिवली लोन प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आप लोग भी यहाँ पे ट्राई करके देख सकते हो। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी बहुत आसान है, सारा कुछ मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है बहुत कुछ, लेकिन सारा कुछ सही नहीं है। सिंपल भाषा में मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इस एप्लीकेशन पे फ़िलहाल के टाइम के लिए लोन तो मिल रहा है, लेकिन इंटरेस्ट रेट गाइस हाई है। आप लोगों को अब तो थर्टी परसेंट के आसपास इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा अगर आपकी मॉडरेट सिबिल स्कोर है तो, ठीक है। और यहाँ पे मिनिमम फाइव थाउजेंड का लोन मिलता है, मैक्सिमम आप लोगों को फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड का लोन इस एप्लीकेशन पे मिल जाएंगे। यहाँ पे जो प्रोसेसिंग फीस है गाइस वही वो भी, वो भी आप लोगों को देना पड़ेगा। तो प्रोसेसिंग फीस भी वन परसेंट से फाइव परसेंट के आसपास होगा। यहाँ पे आप लोगों को डॉक्यूमेंट चाहिए, आइडेंटिटी प्रूफ, आपकी ड्राइविंग लाइसेंस, वोटर आईडी या तो पासपोर्ट, आधार, पान कार्ड कोई भी चलेगा। एड्रेस प्रूफ सही है और आप लोगों को ई साइन करना पड़ेगा। अगर आप लोग यहाँ पे अप्लाई करने के लिए बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, यहाँ पे केवाईसी कंप्लीट करने के बाद आप लोग अप्लाई कर सकते हो। कुछ ही प्रॉब्लम आता है, मतलब रिजेक्शन मिलता है, बहुत लोगों को यहाँ पे इंस्टेंट रिजेक्शन भी मिलता है। ऐसा नहीं है कि हर बंदे को लोन मिलता है, मैक्सिमम चांसेस है कि फ़िलहाल के टाइम पे आप लोगों को मिल जाएंगे। और इस एप्लीकेशन पे रिपेमेंट करना भी बहुत ही ईजी है, पेटीएम से भी रिपेमेंट कर सकते हो या तो यूपीआई से आप लोग यहाँ पे आसानी से रिपेमेंट कर सकते हो। और यहाँ पे ड्यूरेशन आप लोगों को शॉर्ट ही मिलेगा, तो आप लोगों को लोन एग्रीमेंट ज़रूर मांगना चाहिए लोन लेने से पहले। देखना सेवन डेज़ की फिफ्टीन डेज़ की लोन मिलता है तो नहीं लेना है, ठीक है। और रिपेमेंट पीरियड आप लोगों को हाई चूज़ करना है। ऐसे एप्लीकेशन ऑफर कर सकता है सेवन डेज़ या फिफ्टीन डेज़ का भी लोन, लेकिन आप लोगों को नहीं लेना है। अगर आप लोगों को लोन एग्रीमेंट पे जैसे बताते हैं ऐसे ये एप्लीकेशन लोन नहीं देता है तो आप लोगों को रिपेमेंट भी नहीं करना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपको तीन महीना बोल के सेवन डेज़ का लोन दे दिया और उसके बाद आपसे रिपेमेंट के लिए मांग रहे हैं, तो ऐसी केसेस में आप लोगों को कंप्लेन कर देना है। बाकी एप्लीकेशन तो नया है इसलिए मैं इसे अच्छा बता रहा हूँ, आप लोगों को रिकमेंड कर रहा हूँ कि जाके ट्राई करके देखो। बाकी फिर भी रिक्सी एप्लीकेशन है, थोड़ा बहुत अपने हिसाब से भी रिस्क मतलब रिसर्च कर लेना और इस एप्लीकेशन वालों से आप लोग लोन एग्रीमेंट वगैरह ज़रूर मांग लेना। और क्या है कि RBI के साथ रजिस्टर्ड है या नहीं इसके बारे में भी कोई पता नहीं है, तो आप लोग ज़रूर डिमांड करना कि कोई सर्टिफिकेट वगैरह है तो दिखा दो इस एप्लीकेशन वाले को, ठीक है।
बाकी थोड़ा सेफ रह के भी करना, अपने इम्पोर्टेंट कॉन्टेक्ट्स वगैरह डिलीट कर लेना और ऑनलाइन बैंक अकाउंट्स का यूज़ करना। डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दे दूंगा तो आप लोग जाके खोल सकते हो अपनी ऑनलाइन बैंक अकाउंट। उसी अकाउंट से इस एप्लीकेशन पे आप लोगों को मतलब लोन लेना है। तो बाकी सब आप लोगों को पता है, आप लोग स्मार्ट बंदे हो। आप लोग क्या सोचते हो ये एप्लीकेशन रियल है या FAKE, कमेंट पे ज़रूर बताना, ठीक है। फिलहाल नया एप्लीकेशन है, इतना तो नहीं बता सकते, तो FAKE तो नहीं है। लोन मिल रहा है, बहुत लोगों को लोन मिला है। आगे जाके ये एप्लीकेशन कैसा परफॉर्म करेगा उसके बारे में हमें नहीं पता, लेकिन देखते हैं आगे क्या होता है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था गाइस, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys, love you guys.